फाइनली दोस्तों boat की तरफ से एक नई स्मार्ट वॉच लॉन्च हो चुकी है boat Xtend Talk. इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको दो premium features मिल जाते हैं, एक है Bluetooth Calling और दूसरा है alexa built-in. इसके साथ में आपको एक बढ़िया डिस्प्ले मिल जाती है और बहुत सारे फिटनेस फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो आगे मैं आपको इसी वाले स्मार्ट वॉच का एक डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ, सारे फीचर्स के बारे में आपको पूरी डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा।
सबसे पहले unboxing कर लेते हैं। तो boAt Xtend Talk smartwatch का बॉक्स कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। साइड में जो दो इसके मेन फीचर हैं Bluetooth Calling और alexa built-in का आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और बैक साइड में और भी जो फीचर्स हैं स्मार्ट वॉच के उनके बारे में बताया गया है। तो फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं। तो सबसे पहले आपको स्मार्ट वॉच कुछ इस तरह से देखने को मिल जाती है। इसको रखते हैं साइड में। तो सबसे पहले चार्जिंग केबल मिल जाएगी, type A to magnetic charging cable. तो यहाँ पर बहुत सारे आपको पेपर मिल जाते हैं, वारंटी कार्ड है, यहाँ पर क्यूआर कोड है आपको डाउनलोड करने के लिए, Bluetooth Calling के लिए यूजर गाइड एक छोटी सी है, फिर alexa का है, फिर यहाँ पर boat के जो अदर प्रोडक्ट्स आते हैं उनकी डिटेल्स आपको इस पेपर में मिल जाएगी और सबसे लास्ट में आपको boat का एक स्टिकर मिल जाएगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू से। तो स्मार्ट वॉच मेरे पास में ग्रे और ब्लैक कलर के साथ में है और ये मल्टीपल कलर्स के साथ में आती है। इसमें जो फ्रेम है ये आपको पॉलीकार्बोनेट बिल्ड के साथ में देखने को मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग मिल जाती है। राइट हैंड साइड में इसका एक फिजिकल की मिल जाता है जहाँ से आप इसका मेनू ओपन कर सकते हो। बैक साइड में मल्टीपल आपको सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर इसका चार्जिंग पिन मिल जाता है और इसमें कंपनी ने 22 mm का सिलिकॉन का स्टेप दिया है। स्टेप की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इवन आप इसमें थर्ड पार्टी स्टेप भी लगा पाओगे, इसके स्टेप को आप चेंज भी कर पाओगे। स्मार्ट वॉच बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है, काफ़ी देर आप इसको पहन के रह सकते हो। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन और बिल्ड है काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है, बहुत ही लाइट वेटेड है, तो काफ़ी देर आप बिना किसी प्रॉब्लम के इस वाले स्मार्ट वॉच को यूज़ कर सकते हैं। इसमें 1.69 इंच की एच डी रेजोल्यूशन वाली कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स काफ़ी स्मूथ होने वाला है। इवन जो कलर्स वगैरह इसमें देखे जाते हैं वो बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट कलर्स आपको देखने को मिलते हैं। और इसकी जो ब्राइटनेस है वो आप 5 लेवल तक एडजस्ट कर सकते हो, चाहे आप इसको इंडोर यूज़ करो या फिर आउटडोर यूज़ करो। विजिबिलिटी का आपको इशू फेस करने को नहीं मिलेगा। रेस टू वेक का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। और ये जो ब्राइटनेस है ये ऑटोमेटिकली भी एडजस्ट हो जाती है। सेटिंग्स में जाके आप ऑटो ब्राइटनेस को भी सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा इसमें 100 plus watch faces cloud base देखने को मिल जाते हैं। इसमें खास बात यह है कि लगभग से आप 3 वॉच फेस को अपनी खुद की इमेज को यूज़ कर सकते हो, मतलब कस्टम वॉच फेस आप इसमें 3 सेव करके रख सकते हो स्मार्ट वॉच में। तो ये जो फीचर है ये आपको किसी दूसरे स्मार्ट वॉच में इस प्राइस में देखने को नहीं मिलेगा। तो डिस्प्ले साइड से कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है, ना तो ब्राइटनेस को लेके है, ना ही कलर्स को लेके है और ना ही इसके टच रिस्पॉन्स को लेके है। तो डिस्प्ले काफ़ी अच्छी आपको इस वाले स्मार्ट वॉच में मिल जाती है। इसके अलावा अगर फिटनेस फीचर साइड से देखा जाए तो इसमें हेल्थ डेटा आपको मिल जाता है, जहां पर आपकी डे भर की जो भी एक्टिविटी होगी आप यहीं पर देख पाओगे। इसके अलावा इसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, एस पी ओ टू है जहाँ से आप अपना ऑक्सीजन लेवल मॉनिटर कर पाओगे, स्ट्रेस मॉनिटरिंग है, ब्रीथ ट्रेनिंग है, स्लीप ट्रैकिंग मिल जाती है। फिर इसमें आपको मिल जाता है pedometer, sedentary reminder, water drink reminder, इस तरह के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब यहाँ पर अगर फटाफट से टेस्ट कर लें हार्ट रेट और एस का क्या यहाँ पर रीडिंग निकल के आती है, ऑक्सीमीटर के साथ में इसका कंपैरिजन कर लेते हैं। हार्ट रेट का आप डेटा देख सकते हैं, स्मार्ट वॉच में 87, ऑक्सीमीटर में 88 है, तो बहुत ही सिमिलर रिजल्ट यहाँ पर हार्ट रेट का देखने को मिल रहा है। अगर वहीं पर आप एस पी ओ टू का डेटा देखें तो स्मार्ट वॉच में 98 है और ऑक्सीमीटर में भी 98 है, तो यहाँ पर भी बहुत ही सिमिलर रिजल्ट आपको मिला। अराउंड 95% के आसपास एक्यूरेसी आपको देखने को मिलेगी। वैसे आपको इसमें स्ट्रेस मॉनिटरिंग भी मिल जाती है, तो आप स्ट्रेस भी अपना मॉनिटर कर सकते हो। बाकी जो स्लीप ट्रैकिंग है, आपका स्लीप डेटा यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेलिंग में देखने को मिल जाएगा। स्मार्ट वॉच अगर आप किसी टेबल पर रख के मेजर करते हैं तो ये मेजर नहीं करती, आपको पहनना होगा तभी आपका जो भी फिटनेस डेटा है स्मार्ट वॉच मेजर करने वाली है। वैसे आपको इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर मिल जाता है वो है भाई Bluetooth कॉल्स का। काफ़ी सारे लोग इसको यूज़ करने वाले हैं, तो तीन ऑप्शन मिल जाएगा। एक फेवरेट्स का, यहाँ पर आप लगभग से बीस कॉन्टैक्ट्स को सेव कर सकते हो, इसमें कॉल हिस्ट्री है और डायलर से आप कोई नंबर डायल कर सकते हो। तो फटाफट से यहाँ पर एक कॉल करके टेस्ट कर लेते हैं कि, कि किस हिसाब से इसका स्पीकर और माइक्रोफोन काम करता है। हेलो आशुतोष भाई, आवाज़ कैसी जा रही मेरी?
हाँ हाँ भैया।
आवाज़ मतलब मैं स्मार्ट वॉच से बात कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा है कि स्मार्ट वॉच का यूज़ कर रहा हूँ?
बढ़िया आ रही भैया आवाज़। नहीं नहीं लग तो नहीं रहा भैया।
अच्छा, काफ़ी क्लियर सुनाई दे रहा है ना?
हाँ हाँ एकदम क्लियर।
अच्छा चलो ठीक है फिर। तो इसको मैं काफ़ी टाइम यूज़ किया हूँ Bluetooth कॉल्स को लेके, तो इसका Bluetooth Calling एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है। स्पीकर क्वालिटी और माइक्रोफोन काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको इसमें मिल जाता है। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अब बात कर लें स्मार्ट वॉच की यूआई की, तो जैसे आप स्वाइप डाउन करते हो तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप जो भी मैसेज वगैरह आया आप उसे रीड कर सकते हो। और जैसे आप स्वाइप अप करते हो तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाता है। बहुत सारे आपको कस्टमाइजेशन यहीं पर मिल जाते हैं, सेटिंग्स वगैरह में क्विकली आप यहाँ पर जा सकते हो। अगर आप लेफ्ट साइड में स्वाइप करो या फिर आप राइट साइड में स्वाइप करोगे तो सेम विजिट्स ही आपको देखने को मिल जाएंगी। तो क्विकली यहाँ से आप किसी भी फीचर को एक्टिवेट करके उसका यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर जो फिजिकल की मिलती है, अगर आप इसको प्रेस करते हो तो इसका मेनू ओपन हो जाता है। इसके अंदर में बहुत सारे आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हो। जैसे कि इसमें आपको वेदर अपडेट मिल जाता है जो लगभग से सेवन डेज़ के आसपास का आपको वेदर अपडेट दे देगा। म्यूजिक कंट्रोल, अपने फ़ोन का म्यूजिक आप यहाँ पे कंट्रोल कर पाओगे। क्लॉक के अंदर में आपको alarm, stop watch, timer, world clock देखने को मिल जाता है। एम्बिएंट साउंड का भी आपको इसमें ऑप्शन मिलता है, तो एम्बिएंट साउंड भी आपके आसपास का कितना डेसिबल्स है ये मॉनिटर करके स्मार्ट वॉच बता देती है। इसमें फ्लैश लाइट मिल जाती है, फाइंड फोन और सेटिंग्स के अंदर में आप रेस टू बेक का ऑप्शन एनेबल कर सकते हो, डू नॉट डिस्टर्ब है। रिंगटोन सेटिंग्स के अंदर में आप स्मार्ट वॉच को कंप्लीटली साइलेंट कर सकते हो, रिंगटोन के वॉल्यूम को आप कम ज़्यादा कर सकते हो। रिंगटोन्स में आपको दो तीन यहाँ पर रिंगटोन्स मिल जाती हैं, जो भी आपको पसंद हो आप उन्हें सेलेक्ट कर सकते हो। और फिर यहाँ पर जो मैसेज टोन है इसके अंदर में जब भी कोई नोटिफिकेशन आता है तो वहाँ पर भी स्मार्ट वॉच रिंग करती है, तो उसके भी यहाँ पर कुछ रिंगटोन्स मिल जाते हैं, आप उन्हें सेटअप कर सकते हो। तो ये छोटे छोटे फीचर्स हैं जो इसको बहुत ज़्यादा एडवांस बना देते हैं। ऐप व्यू के अंदर में आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, लिस्ट और ग्रिड। फिर इसमें अब वॉच फेस है, ब्राइटनेस के अंदर अगर आप जाते हो तो इसकी जो ब्राइटनेस है फाइव लेवल तक आप एडजस्ट कर सकते हो। Screen time out maximum twenty seconds का है और ये ऑटो ब्राइटनेस को भी स्मार्ट वॉच सपोर्ट करती है। और ऑफ, रिस्टार्ट, रीसेट, अबाउट और हेल्प, इस तरह के आपको बहुत सारे इसमें सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं, तो अपने नीड के हिसाब से इन्हें यूज़ कर सकते हैं। वैसे अगर आप वर्कआउट लवर हो तो इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको 60 प्लस जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्पोर्ट्स मोड बिल्ट इन देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी आपको ऑफर करते हैं और जितने भी स्पोर्ट्स मोड आपको मिल जाते हैं वो डे टू डे यूज़ में आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो या फिर जो नेसेसरी टाइप के हैं ऑलमोस्ट वो सारे वर्कआउट्स मोड मिल जाएंगे। तो काफ़ी लंबी लिस्ट मिल जाती है और ये कुछ वर्कआउट्स को ऑटोमेटिकली डिटेक्ट भी कर लेता है। जैसे कि अगर इसमें कोई आप वर्कआउट स्टार्ट करते हो तो यहाँ पर कुछ इस तरह से इसमें साउंड आता है तो आपको पता चल जाता है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी लगता है। यहाँ पर आपको टाइमिंग दिख जाएगा, फिर आपकी कितनी कैलोरी बनी हुई, कितना डिस्टेंस आपने कवर किया, कितने स्टेप्स आप चले हो, आपका हार्ट रेट डेटा क्या है, और यहीं से आप अपने फ़ोन का म्यूजिक भी कंट्रोल कर पाओगे। तो ये बहुत सारी डिटेलिंग्स को ऑफर करता है। जब आपका वर्कआउट कंप्लीट हो जाएगा तो एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा डिटेलिंग आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी अब जो सबसे इंटरेस्टिंग फीचर है वो है भाई इसमें alexa आपको बिल्ट इन देखने को मिल जाता है। तो आप विजिट से alexa को एक्टिवेट कर सकते हो, मेनू से आके आप alexa को एक्टिवेट कर सकते हो, या फिर पावर की को अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रखते हो फिर भी alexa जो है यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है। तो जैसे alexa एक्टिवेट होगा कोई भी कमांड यहाँ पर दे सकते हो, Alexa what is the weather today.
In Kolkata, it's 29 degrees Celsius with fog.
तो कुछ इस हिसाब से आप alexa का यूज़ ले सकते हो। alexa काफ़ी रिस्पॉन्सिव तरीके से यहाँ पर काम करती है और कुछ भी आप पूछते हो तो आपको क्विकली इसका रिप्लाई भी दे देती है। अब ये जो वॉच है I P sixty seven rating के साथ में आती है, इसका मतलब स्वेट, स्प्लैश और डस्ट रेसिस्टेंट है। तो बाई मिस्टेक अगर इसमें पानी गिर जाता है या फिर हाथ धुल रहे हो आप भीग जाती है स्मार्ट वॉच तो खराब नहीं होगी, लेकिन अगर आप इसको पहन के स्विमिंग शावर लेते हो तो उस केस में ये डेफिनेटली खराब हो सकती है। वैसे आपको इसमें जो बैटरी बैकअप मिलता है सेवन टू टेन डेज का बैटरी बैकअप है बिल्कुल अगर आप इसको नॉर्मली यूज़ करते हो। लेकिन अगर आप जो है Bluetooth कॉल्स का यूज़ करते हो तो उस केस में आपको दो दिन का बैटरी बैकअप इसमें देखने को मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप टोटली डिपेंड करेगा कि आप स्मार्ट वॉच को किस तरह से यूज़ कर रहे हैं। boAt Xtend Talk का एप्लीकेशन जो है boAt वेब है, ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। होम स्क्रीन पर आपकी डे भर की जो भी एक्टिविटी होती है वो सब कुछ यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगी। ट्रेनिंग के अंदर अगर आप जाते हो कोई भी वर्कआउट यहाँ पर स्टार्ट करोगे तो आपको जीपीएस डेटा भी मिलेगा, बस आपको फोन कैरी करना होगा और स्मार्ट वॉच को भी कैरी करना होगा। डिवाइस पे अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच का परसेंटेज दिख जाता है और यहाँ पर आप जब क्लिक करोगे थोड़ा सा स्क्रॉल करते हो तो वॉच फेस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर हंड्रेड प्लस वॉच फेसेस आपको बहुत सारी मिल जाएंगी और यहाँ पर खुद की तीन इमेज को आप एज अ वॉच फेस इसमें सेव करके भी रख सकते हो। हेल्थ मॉनिटरिंग आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगी। अलार्म क्लॉक है और मैसेज नोटिफिकेशन आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। फिर alexa का सेटअप मिल जाता है और कॉल्स के अंदर में अगर आप जाते हो आपके जो भी फेवरेट्स कॉन्टैक्ट्स हैं आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। कि आपको डिवाइस सेटिंग और कुछ बेसिक सेटिंग्स आपको इसके एप्लीकेशन में देखने को मिल जाती है। तो ऐप इसका काफी सही होने वाला है, बहुत सारी डिटेलिंग आपको इसके एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगी।
तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में आपको boAt Xtend Talk smart watch देखने को मिल जाती है। इसकी जो प्राइस है टू ट्रिपल नाइन यानी कि तीन हज़ार रुपये रखी गई और प्राइस के हिसाब से इसकी जो Bluetooth Calling है वो बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। alexa जो बिल्ट इन आपको मिल जाता है इसका रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा फास्ट होने वाला है। आपको बढ़िया डिस्प्ले मिल जाती है, फिटनेस के जो फीचर्स इनकी एक्यूरेसी अच्छी मिल जाती है और बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है।
तो ये जो स्मार्ट वॉच है मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, आप इसे बाय कर सकते हो। आपको इसका best buy link description box में भी देखने को मिल जाएगा। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है इस वाले वॉच से रिलेटेड, नीचे कमेंट करके आप मुझे पूछ सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिए और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।